राजधानी दिल्ली जिसके जाने से करोडों लोग दूग भरे आसू से विलाब कर रहे थे देखते ही देखते मुंबई की सारी सड़के भिल से भर गई पैर रखने की भी जगह नहीं बची थी मुंबई की सड़कों पर क्योंकि पार्थिव शरीर मुंबई लाया जाना था और अंतीम संसकार भी मुंबई में ही होना था नाकपूर, कानपूर, दिल्ली, चेन्नई, मदराज, बैंगलो, पुने, नासी और पुरे देश से मुंबई आने वाली रेल गाड़ी और बसों में बैठने को जगह नहीं थी सब जल्द से जल्द मुंबई पहुचना चाहते थे और देखते ही देखते अरब सागर वाली मुंबई जन सागर से भर गई कौन था ये शक्स जिसके अंतीम दर्शन की लालसा में जन सैलाब रोते बिलगते मुंबई के और बढ़ रहा था देश में यह पहला प्रसंग था जब बड़े बुजर्ग छोटे छोटे बच्चों जैसे चाती पीट-पीट कर रो रहे थे महलाय आक्रोश कर रही थी और कह रहे थी मेरे पिता चले गए अब कौन है हमारा यहा चंदन की चिता पर जब उसे रखा गया तो लाखो दिल रुदन से जल रहे थे अरब सागर अपनी लहरों के साथ किनारों पर थपकता और लौड जाता फिर थपकता फिर लौड जाता शायद अंतिम दर्शन के लिए वह भी जोर लगा रहा था चिता जली और करोडों लोगों की आखे वरसने लगी किस के लिए वरस रहे थी आखे कौन था इन सब का पिता किस की जलती चिता को देख कर जल रहे थे करोडों दिलों के अगनी कुंड कौन था यह जो छोड़ गया था इनके दिलों में आंधिया कौन था वह जिसके नाम मात्र लेने से गरज उठी थी बिजलिया, मन से मस्तिक्ष तक दोड़ जाता था उर्जा का प्रवाह, कौन था वह शक्स जिसने छीन लिये थे खाली कासे इनके हाथों से और थमा दी थी कलम लिखने के लिए एक नया इतिहास, आखों में बसा दिये नय सपने, ओठों पर सजा दिये थे नय तराने, धमनियों से प्रवाहित कियाता स्वाभिमान अभिमान को, दास्यता की जंजीरे तोड़ने के लिए दिया प्रग्या का श्यस्त्र, चिता जल रही थी अरब सागर के किनारे, और देश के हर गाओ के किनारे में जल रहा था एक समशान हर एक शक्स की आखों में और दिल में भी, जो नहीं पहुंच सका था अरब सागर के किनारे, एक टक देख रहा था वह उसकी प्रतिमा, या गाओ के उस छिंडे को जिसमें निला चक्र लहरा रहा था, क्या बैठा था भूव प्याज भूल कर अपने समुह के सार उस जगह जिसे वह बुद्ध विहार कहता था, क्यो गाओ शहर में सारे समुह भूखे पैसे बैठे थे, उसकी चिता की आग ठंडी होने का इंतजार करते हुए, कौन सी आग थी जो वह लगा कर चला गया था, क्या विद्रो की आग थी, या थी वह संघर्ष की आग, धू जलती मनस्पृती धूवे के साथ खतम हुई थी, क्या यह वह आग थी, जो जला कर चला गया था वह, सारे ग्यान पीट, स्कूल, कॉलेज, मरुभुमी जैसे लग रहे थे, युवा यूवतियों की कलकलाहट आज मौन थी, जिन्नोंने हाथ में कलम थमाई, शिक्षा क महत्र समझाया, जिन्ने का मकसद दिया, राष्ट प्रेम की ओत प्रोत भावना जगाई, वह युगंदर, वह प्रग्या सुर्य काल के कपाल से ढल गया था, जिस प्रग्या तेज ने चेहरे पर रोशनिया बखिरी थी, क्या वह अंधरे में गूम हो रहा था, बड़ी अज जगाने वाली धुआ भरी चिन्निया भी आज चुपचाप थी, खेतों में हल नहीं चला पाया किसान, क्यों? सारे ओफिस, सारे कोट, सारी कचहरिया सूनी हो गई, जैसे सूना हो जाता है बेटी के बिदा होने के बाद बाप का आंगन, सारे खेती हर मजदूर, किसान असम अंजसमे थे, ये क्या हुआ? उनके सीर का छत्र छीन गया, वह जो चंदन की चिता पर जल रहा है, उसने ही तो जलाई थी जबरान जोट, मजदूर आंदूलन का वही तो था आधुनिक भारत में मसीहा, सारी मिलो पर होती थी जो हड़ताले आंदूलन, अपने अधिकारों के लिए उसकी प्रेणा भी तो वही था, जिसने मजदूरों को अपना स्वतंतर पक्षे दिया और समिधान में लिग धी वह सभी बाते जिनोंने किसानों, खेती हारों, मजदूरों के जीवन में खुशिया बखे ली थी, इधर नाकपूर की दिक्षा भुमी पर मातम पसर लोगों की चीखे सुनाई दे रही थी, बाबा चले गए, हमारे बाबा चले गए, आधोनिक भारत का वो सपुत्रे जिसने भारत में लोकतंतर का विजारोपन किया था, जिसने भारत के समिधान को रचकर भारत को लोकतंतरी गनरज्य बनाया था, हर नागरिक को समानता, स् और न्याय का अधिकार दिया था वो देने का अधिकार देकर देश का मालिक बनाया था क्या सचमुच बह शक्स नहीं रहा कोई भी विश्वास करने को तयार नहीं था लोग कह रहे थे अभी तो यहां बाबा की सपेद गाड़ी रुकी थी बाबा गाड़ी से उतरे थे सफेद पोशाक में देखो अभी तो बाबा ने पंचेशिल दिये थे 22 प्रतिग्याओं की गुंज अभी आसमान में ही तो गुंज रही थी तो गुंज शान्थ होने से पहले बाबा शान्थ नहीं हो सकते भारत के इथियास में नई करवट ली थी जनसायलाब मुंबई की सडकों पर बह रहा था भारतिय संस्कृति में तुछ्छ कहलाने वाली नारी जिसे हिंदु कोडबिल का सहारा बाबा ने देना चाहा और फिर समिधान में उसके हक आरक्षित किये ऐसी मा बहने लाखों की तादात में समशान भूमी पर थी यह भारतिय सड़ी गली धर्म परंपराओं के मुँव पर एक जोरदार तमाचा था क्योंकि जिन महिलाओं को समशान जाने का अधिकार भी नहीं दिया ऐसी तीन लाख महलाए बाबा के अंतिम दर्शन को पहुची थी जो अपने आप में एक विश्व विक्रम था भारत का ये हजुगंधर समिधान निर्माता प्रग्या तेज प्रग्या सूर्यम महा सूर्य कल्प पुरूश नव भारत को नवचेतना दे कर चला गया मानवता के रास्ते पर जहा कभी सुर्यास्त नहीं होगा